Hello my soul family, नमस्ते। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Aura Healing Center पर। फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि क्या आपके person आपको लेके serious है, वो इस कनेक्शन में काम करना चाहते हैं, आपको लॉन्ग टर्म कमिटमेंट देना चाहते हैं कि नहीं देना चाहते। जो भी मैसेजेस आएंगे मैं कोशिश करूंगी आपको देने की। चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो को आप देखें, वहाँ से आपको अच्छी गाइडेंस ही मिले। आप मुझे instagram एंड Facebook पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से भी आपको काफ़ी अच्छी गाइडेंस ही मिलेंगी। ओके, एंड पेड कंसल्टेशन के लिए आप मुझे instagram चैनल को फॉलो करिए, आप मेरे वहाँ पे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, वहाँ से आप मुझे बिल्कुल व्हाट्सएप कर सकते हैं। ओके, फॉर कंसल्टेशन। चलिए देखते हैं क्या आपके person कलेक्टिवली आपको लेके serious हैं, क्या वो इस कनेक्शन में काम करना चाहते हैं, क्या वो आपको लॉन्ग टर्म कमिटमेंट देना चाहते हैं। चलिए देखते हैं। भगवान जी प्लीज़ बताइए। क्या जजमेंट, पहला ही कार्ड जजमेंट का है। Page of Cups, Seven of Wands, the Lovers, बहुत सारे गिरे हैं। Wow, Six of Cups, hmm, okay, Three of Coins, चलिए मैं इंट्यूटिवली ही लेती हूँ। Okay, <laughs> knight of cups, six of coins, ten of cups, beautiful, <laughs> strength, nine of coins and three of swords. चलिए देख लेते हैं, एक क्वेश्चन और लूँगी। ओके। <laughs> क्या आपके person आपको लेके serious है? देखिए आपके person ना <laughs> बहुत ज़्यादा serious है आपको लेके, बहुत बहुत ज़्यादा serious है आपको लेके। I will explain you how and why. आपके जो भी person है ना, इस समय तो वो उनकी लाइफ में तहलका मचा हुआ है। <laughs> I am sorry I am using such word, but it's a fact, ठीक है। उस समय, अ, इस समय आपके person की लाइफ में डेफिनेटली कुछ ना कुछ इश्यूज चल रहे हैं, कुछ ना कुछ स्ट्रगल्स चल रही है, कुछ ना कुछ परेशानियाँ हैं, लेकिन वो आपको लेके बहुत serious है, है ना। पास्ट में मुझे लगता है आप दोनों के बीच में कुछ ऐसा हुआ है कि जिस टाइम उन्होंने आपको serious नहीं लिया एंड मुझे ऐसा लगता है शायद उन्होंने बहुत बुरी तरीके से आपका दिल तोड़ा। हम्म। उन्होंने बहुत बुरी तरीके से आपका दिल तोड़ा है एंड शायद आज भी आप उसी एनर्जी में हो, मतलब आज भी आप हील नहीं हुए हो। अपने आप को आप कोशिश तो कर रहे हो बहुत हील करने की, लेकिन वो हीलिंग हुई नहीं है आपकी। हम्म। देखिए आपके जो भी person हैं और आप, आप दोनों ना ट्विन फ्लेम जर्नी में हो, आप दोनों सोलमेट जर्नी में हो। कुछ लोग हो सकते हैं ट्विन फ्लेम में हो, कुछ लोग हो सकते हैं सोलमेट जर्नी में हो, लेकिन आप लोग एक जर्नी में हो, ठीक है। ये एक डेस्टाइंड जर्नी है, ये एक डिवाइन कनेक्शन है और जो भी कुछ हो रहा है डिवाइनली गाइडेड हो रहा है। अगर आपको ट्रिगर्स मिले हैं इस person से, किसी भी तरह के, किसी तरह का हर्ट मिला है, किसी तरह का पेन मिला है, तो उस चीज़ में आपकी सोल ग्रो हो रही है, उस चीज़ में आपको विजडम मिल रहा है, उस चीज़ में आप बहुत सारी लर्निंग्स ले रहे हो। हो सकता है आप पेशेंस सीख रहे हो, हो सकता है आपका रिजेक्शन का एक्सेप्टेंस सीख रहे हो, हो सकता है आप you know higher vibration की तरफ जा रहे हो, लव की तरफ जा रहे हो, कि अगर सामने वाले person ने आपको किसी भी तरीके से ट्रिगर किया है, किसी भी तरीके से दुख दिया है, तो धीरे-धीरे आपको उससे ऊपर उठ के आपको लविंग एनर्जी में जाना है। You need to neutral, आपको इस नेगेटिव एनर्जी को न्यूट्रल करना है। हम्म। <laughs> लेकिन आपके person आपको लेके serious है, क्योंकि जब उन्होंने आपका दिल तोड़ा या फिर जब उन्होंने आपको रिजेक्ट किया या फिर जब उन्होंने आपके साथ कुछ मिसबिहेव किया या कुछ मिसट्रीट किया या फिर कुछ गलत किया, तब उन्हें इस कनेक्शन का रियलाइजेशन नहीं था। देखिए अवेकनिंग उसके बाद हुई है।
जजमेंट का कार्ड है, अवेकनिंग उसके बाद हुई है। जब उन्होंने आपके साथ मिसबिहेव किया उसके बाद उनकी अवेकनिंग कंटिन्यूसली हुई और उसके बाद उनको इस कनेक्शन का इंपॉर्टेंस पता चला, आपका इंपॉर्टेंस इतना पता चला। उनकी जो भी स्पिरिट टीम है, उनकी जो भी स्पिरिट गाइड है, वो कंटिन्यूसली उन्हें किसी न किसी वे में आपकी तरफ you know push कर रही है। हो सकता है रात में सोते वक्त उन्हें आपके ड्रीम्स आते हो, या फिर हर जगह उनको आपका नाम दिखता हो, या फिर कुछ भी ऐसा हो कि 24 घंटे उनके दिमाग में सिर्फ और सिर्फ आप चलते हो, एक वो मैग्नेटिक पुल आपकी तरफ फील करते हो। ये हो रहा है। Now this person is totally into you. अब जो ये person है वो बिल्कुल आप पर है, बिल्कुल आप पर नहीं, बिल्कुल आप में है। <laughs> आई एम सॉरी, पता नहीं जब मैं ये रीडिंग करती हूँ मेरे वर्ड्स क्यों स्लिप होते हैं, यूजुअली नहीं होते, but I don't know, let it be. ये जो person है, this person is coming forward to you, but the energy is really very slow. ये person ने आपकी तरफ एक्शन बढ़ा दिया है, कदम बढ़ा दिया, because this is an action card. ये person आपकी तरफ अपना एक लव का ऑफर लेकर आ रहे हैं एंड ये जो person है इस समय काफी एक मैच्योर एनर्जी में है। ओके, ये person आपकी तरफ लव का ऑफर लेकर आ रहे हैं एंड बट स्लो आएँगे। मैं आपको ऑनेस्टली बता रही हूँ, स्लो इसलिए आएँगे क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि इनकी लाइफ में तहलका मचा हुआ है। मतलब इनके लाइफ में कुछ ना कुछ इश्यूज चल रहे हैं, कुछ ना कुछ फैमिली ड्रामास चल रहे होंगे, हो सकता है किसी तरह का सेपरेशन चल रहा होगा किसी के साथ। क्योंकि <laughs> जब उन्हें इस कनेक्शन का रियलाइजेशन हुआ, जब उनकी अवेकनिंग हुई, तो ऑटोमेटिकली थोड़ी देर हो चुकी थी। मैं आपको बताऊँ जो चीज़ मैं फील कर पा रही हूँ, आपके person डेफिनेटली ना मुझे लगता है या तो आपको सॉरी बोलना चाहते हैं, नहीं तो आपको कुछ ना कुछ ऑफर करना चाहते हैं, क्योंकि ये this is this is offer, but this is a small offer. आपके साथ equal mutual give and take करना चाहते हैं। हो सकता है इस रिलेशनशिप में आपने ही equal mutual give and take, not equal mutual, जब आपने ही मतलब दिया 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 होगा इस कनेक्शन में अपने person को, और जब उन्हें रियलाइजेशन हुआ उसके बाद your person has this feel कि उन्हें equal mutual give and take करना है इस रिलेशनशिप में आपके साथ। हो सकता है आप पहले दोस्त होंगे। हम्म, कुछ केसेस में ये सेम जेंडर कनेक्शन भी हो सकता है because feminine feminine का एनर्जी है, बट एनीवेज जो एनर्जी है मैंने आपको बता दी। Um, हम्म, एज डिफरेंसेस भी थोड़े से केसेस में मुझे लग रहे हैं because of this page of cups. ये थोड़ा सा यंगर बच्चा है या इस समय आपके person ने मुझे लगता है शायद आपसे थोड़ी सी वॉल क्रिएट करी हुई है, क्योंकि वो अपनी लाइफ में जगल कर रहे हैं, वो अपनी लाइफ में डेफिनेटली जगल कर रहे हैं और उनकी जो जगलिंग कहीं ना कहीं उनकी फैमिली से कनेक्टेड है। हो सकता है कोई प्रॉपर्टी डिस्प्यूट चल रहा हो, हो सकता है हस्बैंड एंड वाइफ के बीच में किसी तरह का इशू हो, हो सकता है बच्चों के साथ इशू हो, किसी ना किसी तरह के इश्यूज ज़रूर हैं जिसकी वजह से आपके person इस समय अपनी लाइफ में उलझे हुए हैं, दुखी है, परेशान है। <laughs> लेकिन देखिए the lovers की एनर्जी है, the lovers की एनर्जी।
दोनों ही, आप दोनों ही एक दूसरे से बहुत प्यार करते हो, इमोशंस बहुत ज़्यादा है, फीलिंग्स बहुत ज़्यादा है एंड कहीं ना कहीं एक मैग्नेटिक पुल बहुत ज़्यादा है एंड साथ में मुझे लग रहा है कि हर्ट भी बहुत ज़्यादा है। आपके person कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ रखे हुए हैं और आपके person अपनी नेगेटिविटी पे भी काम कर रहे हैं और जो भी आप लोग के बीच में हुआ है पता है उस चीज़ को बहुत ज़्यादा सोचते हैं, मतलब क्योंकि उनके जहन में तो आप 24 घंटे हो, ये चीज़ मैं देख पा रही हूँ। जो भी कुछ आप दोनों के बीच में हुआ है उस चीज़ को बहुत ज़्यादा you know सोचते हैं एंड विचार करते हैं क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था, किसकी गलती थी और ये गलती हुई तो क्यों हुई, उस समय सिचुएशन ऐसी क्यों थी। क्योंकि हाँ, यहाँ पे मुझे किसी तरह की ना आप दोनों के बीच में एक कुछ क्लैश नहीं दिख रहा कि किसी तरह का क्लैश हुआ है या किसी तरह का अम, झगड़ा हुआ है। देखो हुआ भी होगा, लेकिन कोई ऐसा कार्ड नहीं है जिसकी वजह से मैं आपको बता दूं कि आप दोनों के बीच में एक्चुअल में कुछ लास्ट टाइम कुछ स्ट्रॉन्ग फाइट हुई है, वो मुझे नहीं फील हो रहा। लेकिन एक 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 दुख दिख रहा है, एक दर्द दिख रहा है, एक एक उदासी दिख रही है, एक एक छोटा सा सा टिफ दिख रहा है जो मैं शायद एक्सप्लेन नहीं कर पा रही, लेकिन जिनसे मैच करेंगे वो समझ जाएंगे। हम्म, हो सकता है उससे पहले काफ़ी <laughs> आप लोगों के बीच में मौखिक लड़ाई हो, लेकिन जो लास्ट टाइम मैं फील कर पा रही हूँ, जो एनर्जी निकल कर आ रही है, उसमें ऐसा नहीं दिख रहा। देखिए आपके person ना बहुत ज़्यादा नॉस्टैल्जिक है आपको लेके। नॉस्टैल्जिक है मीन्स हो सकता है आप लोग बचपन से कनेक्टेड हो, हो सकता है आप लोग की पास्ट मेमोरीज बहुत अच्छी रही हो, हो सकता है आपने उन्हें बहुत एक्सट्रीमली बहुत अच्छा फील कराया हो, आपने उन्हें बहुत नर्चर किया हो। वो एनर्जी में है वो ज़्यादातर, उन वो पास से नहीं निकल पाए और उन्हें लगता है आप बहुत इंडिपेंडेंट हो, अबंडेंट हो, पावरफुल हो, ब्यूटीफुल हो, you are enjoying your luxury life. Maybe शायद आप कोई अच्छी पोजीशन पर हो सकते होंगे या फिर कुछ अच्छा काम कर रहे होंगे, मतलब आपको एक काफ़ी अच्छी पर्सनालिटी के रूप में वो देख रहे हैं। लेकिन इस समय आपके person की लाइफ में बहुत ज़्यादा बर्डन है उन्हें, और ये बर्डन हो सकता है उनके फैमिली ड्रामा की वजह से हो, ये बर्डन हो सकता है उनके अम, उनके फिनेंशियल स्टेटस से हो या फिर उनके फिनेंस फिनेंशियल कंडीशन से हो, सॉरी। हो सकता है उनकी लाइफ में कुछ फिनेंशियल इश्यूज भी चल रहे हों। और इस समय ना मतलब जो भी कुछ हुआ आप दोनों के बीच में एक एक स्टैग्नेंसी वाली स्टेज है। मतलब या तो आप भी बहुत शांत हो गए हो क्योंकि आप अपना दिल टूटा हुआ लेके घूम रहे हो, आपको लगता है कि अरे जाने दो यार, वैसे ही ऑलरेडी दिल टूटा हुआ है और कितना मतलब और एफर्ट्स डालेंगे तो और टूटेगा, जाने दो। ये आप इस एनर्जी में हो, आप भी अपनी तरफ से एफर्ट्स नहीं डाल रहे हो, इसलिए नाइट ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है। और इस चीज़ की वजह से now your person is feeling heart break. आपके person इस समय हार्ट ब्रेक फील कर रहे हैं, इसलिए थोड़े इनडिसाइसिव हैं दोनों ही। Why don't you guys heal this? जो भी कुछ है इसको हील करो और जब राइट टाइम आएगा तब आप लोग इस चीज़ को थोड़ा सा कोशिश करना। ये this energy is not good, ये एनर्जी अच्छी नहीं आ रही। आपके person बहुत वन मिलियन परसेंट आपको लेके serious है, लेकिन जो एनर्जी की वाइब्स आ रही है ना वो मुझे बहुत अच्छी नहीं लग रही है। मतलब आप दोनों के एंगल से एक एक दर्द भरी वाली <laughs> फीलिंग है। इस समय आपके person ना काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है, क्योंकि आपके person ना कहीं ना कहीं आपको लॉन्ग टर्म कमिटमेंट देना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म कमिटमेंट देना चाहते हैं आपके person. मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है कि पता नहीं आपके person हुक और क्रुक की एनर्जी में है, मैजिशियन की एनर्जी में है, उन्हें आप चाहिए और हर हाल में चाहिए, क्योंकि उन्हें पता है उनसे कुछ मिस्टेक हुई है और शायद उन्होंने वो मिस्टेक को अभी तक आपसे शायद सॉरी नहीं बोला या उन्होंने वो मिस्टेक अभी तक ठीक नहीं करी है, जो चीज़ मैं फील कर पा रही हूँ। करना चाहते हैं। देखिए इनके दिमाग में बहुत सारी खिचड़ियाँ पक रही है, बहुत सारे ऑप्शन है कि क्या करना है कि वो आपको लॉन्ग टर्म सॉलिड कमिटमेंट दे। Maybe this person really wish to offer you something very very real. इस समय तो थर्ड पार्टी सिचुएशन में स्टक है, वो चाहते हैं आप दोनों के बीच में एक प्रॉपर कोलैबोरेशन हो, आप दोनों मिल के काम करो, जो भी कुछ हो आप लोग मिल के काम करो या फिर इस कनेक्शन को मिल के चलाओ। बहुत डिले कर रहे, एक्सट्रीमली डिले कर रहे हैं उनकी सिचुएशन की वजह से। कंप्लीशन चाहते हैं, जस्टिस देना चाहते हैं आपको, जस्टिस देना चाहते हैं खुद को। मुझे लगता है आपने ना, I don't know how you have been with your person, but मुझे लगता है आपने उन्हें कुछ चीज़ों का रियलाइजेशन कराया है, बहुत अच्छे से कराया है। यहाँ से देख लेते हैं कि क्या आपके person आपको लेके serious हैं। भगवान जी प्लीज़ मुझे बताइए। I am sorry. Slowing down energy देखिए, कछुए की चाल चल रहे हैं। Experiencing, wow, the fool, beautiful energy. Serious तो है वो आपको लेके, बियॉन्ड इल्यूजन। देखिए हो सकता है पार्टिसिपेशन, देखिए अभी तक ऐसी सिचुएशन रही है कि उन्हें ऐसा लगता था कि नहीं ये कनेक्शन कुछ भी नहीं है, ये कनेक्शन नहीं काम करेगा, this connection is not worthful. जब भी, जब से उन्हें आपकी इंपॉर्टेंस पता चली उसके बाद भी देखिए उनके मन में ना काफ़ी डाउट्स रहे हैं, उन्हें चीज़ें समझ में नहीं आती थी, उन्हें चीज़ें क्लाउडेड लगती थी, उन्हें ऐसा लगता था कि शायद आपका प्यार सच्चा नहीं है या फिर आप उनसे कितना प्यार करते हो वो उन्हें नहीं पता है। तो काफ़ी सारी चीज़ों में ना आपके person क्लियरली देख नहीं पाते थे क्योंकि वो उन्होंने क्लियर कम्युनिकेशन आपके साथ किया ही नहीं है जब होना चाहिए। तो हो सकता है उससे पहले बहुत सारा कम्युनिकेशन हुआ हो, लेकिन जो राइट टाइम पे कम्युनिकेशन होना चाहिए वो कम्युनिकेशन आप दोनों के बीच में नहीं हुआ है। लेकिन अभी, अभी वो, अभी इस समय की जो एनर्जी है वो ऐसी है कि आपके person क्लियरली देख पा रहे हैं, एक अवेयरनेस है इस कनेक्शन की, एक, एक रियलाइजेशन है इस कनेक्शन का, एक इम्पोर्टेंस है इस कनेक्शन का, एक इम्पोर्टेंस है आपका। वो कहते हैं ना कि अ, जैसे अगर इन्वायरमेंट में बहुत मिट्टी हो जाए, जब एक बारिश आती है तो वो मिट्टी हट जाती है, तब एक इंसान चीज़ों को क्लियरली देख पाता है, समझ पाता है। बस आपके person की वही कंडीशन है। अभी जो उनकी आंखों पे एक लेयर्स थी, वो लेयर्स हट चुकी हैं। अब वो चीज़ बहुत अच्छे से देख पा रहे हैं, अब वो चीज़ बहुत अच्छे से समझ पा रहे हैं एंड अब इस एनर्जी में है कि उन्हें बहुत स्ट्रॉन्ग अवेयरनेस है इस कनेक्शन का। बहुत सारी चीज़ें ना आपके person इस समय एक्सपीरियंस कर रहे हैं। देखो एक्सपीरियंस जो ये कार्ड है, this is itself a very beautiful card. ये person हो सकता है, एग्जाम्पल देती हूँ, आपसे पहले मान लो चार कनेक्शन में रहे हो या पांच में रहे हो या दो में रहे हो, व्हाटएवर, लेकिन उन्होंने जो चीज़ आपके साथ एक्सपीरियंस करी है वो चीज़ उन्होंने कहीं पे भी कैसे भी एक्सपीरियंस नहीं करी। जो चीज़ उन्होंने आपके साथ फील करी है, जो स्पार्क उन्हें आपसे मिला है, जो चीज़ आपके साथ एक बॉन्ड जो उन्होंने फील किया है वो किसी के साथ फील नहीं किया। और जिस तरीके से ये person आप में है, ठीक है, क्योंकि आप इनके जहन में ट्वेंटी फोर बाई सेवन हो, हाई लेवल ऑफ ऑब्सेशन है, वो इन्होंने कहीं पे भी किसी के साथ कैसे भी फील नहीं किया है। और आपके person ने कदम आपकी तरफ बढ़ा दिए हैं, लेकिन वही knight of cup slowing down, बहुत स्लो एनर्जी है, बहुत स्लो। हम्म एक्चुअली ना आपके केस में डिवाइन टाइमिंग बहुत स्ट्रॉन्ग रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि डिवाइनली गाइडेड कनेक्शन है। और क्योंकि जब आप लोग मिलोगे, जब आपका मिलन होगा, वैसे भी अगर ट्विन फ्लेम की आप बात करो तो सेवन स्टेजेस होती हैं उनकी, वो सारी स्टेजेस होने के बाद यूनियन एंड रीयूनियन होता है एक, एक गुड वे में, ठीक है, एक एक ब्लिस वाली फॉर्म में आप आ जाते हो। हम्म और अभी आप बहुत बहुत पीछे हो, <laughs> इतना मैं फील कर पा रही हूँ। आपके person आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, आपके साथ एक, एक म्यूचुअली पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, आपके साथ सेलिब्रेट करना चाहते हैं। जो भी कुछ हुआ है आप लोग के बीच में वो सारी चीज़ों को ख़त्म करके, वो नेगेटिविटी को हील करके आपके person आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। हम्म एंड काफ़ी मुझे कनेक्शन थोड़ा सा ना रिबेलियस भी लग रहा है, मतलब कि दिस कनेक्शन और इस कनेक्शन को आगे लेके जाना इज़ नॉट ईजी या लेकिन आपके person तैयार हो रहे हैं इस चीज़ के लिए। आपका मुझे नहीं पता है, आपकी एनर्जीज हमने नहीं चेक करी है, बट आपके person तैयार हो रहे हैं इस कनेक्शन को आगे ले जाने के लिए। यहाँ से देख लेते हैं वो अपने क्या मैसेजेस आपको देना चाहते हैं। ये ट्विन फ्लेम डेक है जो अर्चना जी ने मुझे भेजा था। It's a beautiful deck, इनकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं।
With you I feel safe and healed. Okay, वो तो हील हो रहे हैं धीरे धीरे, बट शायद आप ना हो रहे हो, है ना। I don't love my partner and I am scared to admit it to myself. वो अपने person को नहीं पसंद करते, थर्ड पार्टी सिचुएशन में स्टक है। यहाँ से भी थर्ड पार्टी की वाइब्स बहुत स्ट्रांगली आ रही है एंड वो उस चीज़ को <laughs> आई मीन समझ जाइए जो भी मैसेज है, डरते हैं वो चीज़ एडमिट करने से। हो सकता है कोडिपेंडेंसी का इशू हो। लेट्स हील दिस। देखिए मुझे जो बार बार वाइब्स आ रही थी ना, यही आ रही थी कि आपके person आपके साथ इस कनेक्शन को हील करना चाहते हैं, मिल के हील करना चाहते हैं। I don't know why but I always doubt your love for me. देखिए यही चीज़ मुझे चैनल हुई थी इससे पहले कि आपके person को कहीं ना कहीं किसी ना किसी वे में डाउट होता है आपके प्यार को लेके। Okay, I am crazy about you. This person is totally into you. वो highly high level of obsession है, हाई लेवल ऑफ लव दिख रहा है, because कहीं ना कहीं ट्विन फ्लेम कनेक्शन है तो मैग्नेटिक पुल रहता ही है। I am obsessed with you and it scares me. <laughs> बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन होने आपका और इस चीज़ से वो डरते हैं, इसलिए शायद हो सकता है कि अभी भी एक रनर एनर्जी में हो वो। <laughs> You make me feel precious. Okay, you may you made your person felt precious. यहाँ से देख लेते हैं चार्म्स रीडिंग से क्या मैसेजेस आते हैं उनके आपको लेके। 1 2 3 4। देखिए आपके person डेफिनेटली आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। आपके person डेफिनेटली आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। अगर शादी का पॉसिबिलिटी है तो शादी करना चाहते हैं, फैमिली बनाना चाहते हैं, लेकिन इस कनेक्शन में वो सिर्फ ये ऐसी सिचुएशन में नहीं रहना चाहते, आगे बढ़ना चाहते हैं। आपके साथ वो एक फ्यूचर देखते हैं। हम्म, कहीं ना कहीं वो आपको अपना डिवाइन फेमिनाइन मानते हैं। हम्म, और <laughs> देखिए मुझे जो फील आ रहा है मैं आपको बताती हूँ, आपके साथ एक यूनियन चाहते हैं इन ऑल वे। इस समय हो सकता है आपके person डेफिनेटली कुछ स्टडी कर रहे हो, या फिर आपके जो या फिर आपके जो person है ना, कुछ वो इस तरह के person हो जहाँ पे बुक्स ज़्यादा इन्वॉल्व होती हो, या फिर किसी तरह के यूनिवर्सिटी, किसी तरह का कॉलेज, या फिर ये वाइस वर्सा भी एनर्जी हो सकती है, है ना, किसी तरह का स्कूल, समथिंग लाइक दैट। आपके person आपके साथ स्टेबिलिटी चाहते हैं और एक कुछ हाँ स्टेबल कनेक्शन चाहते हैं आपके person आपके साथ। प्यार बहुत आपसे करते हैं। ओके फ्रेंड्स, ये थी छोटी सी रीडिंग। आई होप मेरी रीडिंग आपको पसंद आई होंगी। मेरी रीडिंग आपको पसंद आई तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करिए, ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो को आप देखें, वहाँ से आपको अच्छी गाइडेंस मिले। Thank you so much, love you guys.